नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली आपके वीडियो का यानी कि विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर ग्राम विकास अधिकारी का एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी हो चुका है। पूरी डिटेल आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ किस तरीके से आपको उसे ओपन करना है और उसमें क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, आपके ड्रेस कोड क्या होना चाहिए, क्या क्या चीज़ें आपको साथ में लेके जानी है, सारी चीज़ आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। उससे पहले जो भी अगर आपने अगर एडमिट कार्ड निकाल लिया है या अभी निकालने वाले हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि आपका सेंटर कहाँ पे आया है और किस दिन आपका एग्जाम हुआ है। और अगर आपको एडमिट कार्ड निकालने में कोई दिक्कत हो रही है तो कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूँगा। आपके लिए धुरीना ऐप लेकर आया है वीडियो ग्राम विकास अधिकारी के 15 मॉक टेस्ट मात्र सौ रुपये में। ये सभी मॉक टेस्ट आपको R S first ranker Mukta Rao द्वारा करवाए जाएंगे। तो अभी से एनरोल करें और डाउनलोड करिए धुरीना ऐप को, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो दोस्तों वन बाय वन करके एक सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे देता हूँ। फाइनली आपके जो ग्राम विकास अधिकारी ग्राम सेवक एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी हो चुका है। कैसे निकालना है पहले वो बता देता हूँ। जिन्होंने निकाल लिया है बहुत अच्छी बात है, कमेंट बॉक्स में बता देना कि कहाँ आपका सेंटर आया है और किस तारीख को आपका एग्जाम है। बेसिकली आपके सत्ताईस और अट्ठाईस दो दिन एग्जाम चलने वाले हैं। सत्ताईस को भी दो दो चरण में एग्जाम होगा और अट्ठाईस को भी दो चरण में होगा, तो कुल मिला के आपके चार चरणों में एग्जाम यहाँ पे होने वाला है, सत्ताईस तारीख को और सत्ताईस और अट्ठाईस दिसंबर को। ठीक है, देखिए एडमिट कार्ड आप दो तरीके से निकाल सकते हो। पहला RSMSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे RSMSSB admit card लिख के अगर आप सर्च करोगे तो सबसे ऊपर जो आपके गूगल में जो आ जाएगा ऑप्शन, वहां पे क्लिक करके वीडियो का एक ऑप्शन आ जाएगा, VDO Admit card करके कुछ आ जाएगा ऑप्शन, वहां पे क्लिक करोगे और उसके जैसे ही क्लिक करोगे एक नई विंडो ओपन होगी, वहां पे लिखा होगा गेट एडमिट कार्ड। तो जैसे ही गेट एडमिट कार्ड पे क्लिक करोगे वहां पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी और जो कैप्चा फिल होता है, एक कोड दिया होता है वो फिल करते हो तो आपका एडमिट कार्ड आ जाता है। ये तो है पहला तरीका। दूसरा तरीका है आपका SSO ID। वो एकदम सिंपल सा तरीका है। अगर आपको आपकी SSO ID पता, देखिए काफ़ी दोस्त ऐसे होते हैं जिनको SSO ID का पासवर्ड वगैरह भूल जाते हैं, तो उनके लिए ये वाला सिंपल प्रोसेस है। कौन सा वाला, RSMSSB की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पे जाके जिनको SSO ID पता है या SSO ID जिनकी ओपन है वो सिंपल SSO ID अपनी ओपन कर लें, लॉगिन कर लीजिए। उसके अंदर एक गेट एडमिट कार्ड का ऑप्शन आता है, वहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे इस एग्जाम का नाम आपके सामने आ जाएगा, उस पर क्लिक करोगे आपका सीधा का सीधा ओपन हो जाएगा। ये तरीका या वो तरीका कैसे भी करके आप अपना एडमिट कार्ड निकाल लीजिए और देख लीजिए किस तरीके से आपको कहाँ पे करनी है। अच्छा, ये चीज़ तो आप सभी को पता होगी, नहीं पता तो फिर भी बता देता हूँ कि रोडवेज में अगर आप ट्रैवल करते हो एग्जाम से एक दिन पहले और एग्जाम से एक दिन बाद तक, तो आपके लिए फ्री फ्री है, मतलब आपको अपना एडमिट कार्ड दिखाना होगा। अच्छा, ये चीज़ें काफ़ी लोगों को नहीं पता होती। देखिए ऐसे है फ्री सर्विस नहीं मिलती है रोडवेज बस के अंदर। आप अपने जो एडमिट कार्ड है उसकी चार पाँच कॉपी निकलवा लेना, ठीक है ना। एक कॉपी तो आपके एग्जाम में काम आ जाएगी, एक कॉपी जाते वक्त अगर आप रोडवेज उसमें जा रहे हो तो वो जो कॉपी है एडमिट कार्ड की, एक पेपर होता है, वो आपको बस कंडक्टर को देना होता है, तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी जो फ्री टिकट है वो आपको दे देता है, मतलब आपको पैसा नहीं लगता है जहाँ पे भी आप ट्रेवल कर रहे हो। सिर्फ आपकी, आपके साथ अगर कोई दूसरा जा रहा है जिसका एग्जाम नहीं है उसकी टिकट लगती है, सिर्फ आपकी नहीं लगती है। और जैसे आप वापस रिटर्न वापस भी आओगे अपने घर पे तो एक दिन बाद तक आप उसको एडमिट कार्ड देना होगा रोडवेज बस वाले को, तो आपका फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी ट्रैवल हो जाएगा, आपकी टिकट नहीं लगेगी। ये चीज़ मैं आपको एक्स्ट्रा ही बता रहा हूँ, जिनको पता है अच्छी बात है।
नेक्स्ट मैं आपको बता देता हूँ कि आपको साथ में क्या क्या लेके जाना है, वो चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में सुनिएगा। कुछ और भी इंपॉर्टेंट अपडेट है इसके अंदर। आपको लगभग एक से डेढ़ घंटा पहले आपको वहाँ पे पहुँचना था, क्योंकि देखिए चेकिंग वगैरह होती है, लंबी लाइन लग जाती है तो दिक्कत हो जाती है। काफ़ी स्टूडेंट्स कई बार आपने देखा होगा कि उनको अंदर एंट्री नहीं मिलती है क्योंकि लेट हो जाता है, लाइन काफ़ी लंबी हो जाती है। तो कोशिश करना कि कम से कम एक डेढ़ घंटा पहले आप वहाँ पे पहुँच सको। आपके एडमिट कार्ड में भी ये बात लिखी होगी, ठीक है ना, पढ़ लेना। कोविड नाइन्टीन का सीज़न अभी भी चल रहा है, आपको पता है, तो ध्यान रखना, सामाजिक दूरी बनाए रखना, ठीक है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और बिना मास्क के मत जाना, वहाँ पे अलाउड नहीं होगी, मास्क आपको अपना ले जाना पड़ेगा। चलिए ये बात हो गई इसकी। इसके साथ आपको क्या क्या लेके जाना है, एक तो आपका एडमिट कार्ड हो गया, वो तो आपको लेके जाना ही जाना है एग्जाम में। उसके अलावा आपको देखिए एक फोटोयुक्त पहचान पत्र, कोई भी एक अपना आईडी कार्ड ले जाना पड़ेगा, जैसे कि आधार कार्ड हो गया मान लो, उसके अलावा driving licence, voter ID card और भी तीन चार चीज़ें, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, इनमें से कोई एक लेके जाना है और ओरिजिनल लेके जाना। काफ़ी हमारे दोस्त होते हैं कि वो फोटोकॉपी ले जाता है, फोटोकॉपी नहीं चलेगी, ओरिजिनल इनमें से कुछ भी हो वो लेके जाना। और ऐसा ही आईडी कार्ड लेके जाना जो आपका फॉर्म में और उसमें नेम सेम होना चाहिए। नेम अगर मिसमैच करेगा तो भी आपकी दिक्कत हो जाएगी। तो जो आपके जो भी आईडी कार्ड है आपका, जो भी आईडी कार्ड जैसे आधार कार्ड है, लाइसेंस है, जो भी है, उसमें जो आपका नाम लिखा हुआ है एज it is वो आपका फॉर्म में होना चाहिए, वैसा ही आईडी कार्ड लेके जाना, कोई दिक्कत नहीं होगी। और एक कलर फोटो, ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर बाई 2.5 सेंटीमीटर की एक लेटेस्ट कलर फोटो। लेटेस्ट का मतलब ये होता है कि जो आपने फॉर्म में लगाई है वो भी लगा सकते हो, लेटेस्ट अभी की है तो भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं होने वाली है। एक ब्लू कलर का नीली स्याही का पारदर्शी बॉल पेन, एक ब्लू कलर का पारदर्शी ट्रांसपेरेंट बॉल पेन आपको यहाँ पे ले जाना पड़ेगा। उसके अलावा ड्रेस कोड मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ, ड्रेस कोड इंपॉर्टेंट है। देखिए सर्दी का टाइम है तो जैकेट वगैरह अलाउड नहीं है, लेकिन सिंपल स्वेटर अलाउड है। अच्छा कैसा है सिंपल सा स्वेटर, जैसा अभी मैंने पहन रखा है सिंपल सा, इस टाइप का एक स्वेटर अगर आप सिंपल, जिसमें कोई भी बटन वगैरह नहीं है, कोई बटन नहीं है, कोई चेन नहीं है, कुछ नहीं है, सिंपल स्वेटर आप पूरा पहन सकते हो, फुल बाजू का है, चल जाएगा। मफलर वगैरह अलाउड नहीं है, सॉक्स, शूज़, सैंडल ये अलाउड नहीं होते हैं, वो आपको वहाँ से खुलवा देंगे बाहर। अगर आप पहन के भी जाते हो तो कोई बात नहीं, सर्दी है, मैं सब सबको सबको बताया कि ठंडे वगैरह हो जाते हैं, पैर वगैरह सब लेके जाते हैं, लेकिन वो चीज़ें आपसे बाहर खुलवा देंगे। एग्जाम हॉल में जब आप बैठोगे तो आपको शूज़ वगैरह पहनने की इजाज़त नहीं होगी। अगर आप स्लीपर में हो तो चल जाता है, ठीक है, चप्पल वगैरह यानी कि स्लीपर जो अगर आप पहन रखी हो तो चल जाता है। तो coat, tie, muffler, jerkin, blazer, shawl ये सब पहनने की अनुमति आपको नहीं है। सिंपल देखिए शर्ट बिना जेब वाली गर्म जर्सी, जैसे कि मैंने ये पहन रखी है, बिना जेब वाली बिना बटन वाली, इस टाइप की चल जाएगी, या स्वेटर जिसमें कोई बड़ा बटन नहीं लगा हो और कोई भी आभूषण वगैरह नहीं होने चाहिए। जैसे मान लो मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे ये कड़ा और ये जैसे कुछ धागा वगैरह बांध रखा है, ये नहीं होना चाहिए। या आप पहले से घर पे खोल के जाना, क्योंकि वहाँ पे देखिए बाहर रखवाते हैं, बाहर कुछ भी हो सकता है, अगर मिसप्लेस हो गया तो आपका थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है। तो ये चीज़ें आप घर पे पहले से खोल के जाइए, ये चीज़ें अलाउड नहीं होती है, ठीक है। सिंपल ड्रेस कोड अगर है तो वो कर देंगे। अगर आप इसमें भी अगर वो चेकिंग करवाते हैं तो आपको वहाँ पे कोऑपरेट करना पड़ेगा, उनको
चेकिंग में कोऑपरेट करना पड़ेगा, चेकिंग आपको जैसे वो कहेंगे वैसे आपको करवानी पड़ेगी। तो ये चीज़ें देखिए बेसिकली सबको पता है, जिन्होंने पहले एग्जाम दिया है सबको पता है, जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा इतनी डिटेल में आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके अलावा कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। कोई पर्सनल डाउट पूछना हो तो आप मुझे इन पे पूछ सकते हो। ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट करे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।